तो कहानी शुरू होती है स्वर्गलोक से। भगवान ने सबसे पहले गधे को बनाना शुरू किया। गधे को अच्छे से बनाने के बाद भगवान बोले, तू दिन रात लोगों का बोझ अपनी पीठ पर उठाएगा, तेरी बुद्धिमत्ता ज्यादा नहीं होगी, घास खाएगा और लोगों के यहाँ गुलामी करेगा। मैं तुझे फिफ्टी साल का जीवन काल देता हूँ। गधा भगवान की बातें सुनकर निराश हो गया। गधा बोला, भगवान आपने मुझे बनाया है, इसलिए आप मेरे लिए जो भी करेंगे मैं उसे स्वीकार कर लूंगा। बस आपसे यही विनती है कि जिस तरह के गुण आप मुझे दे रहे हैं भले दे दे, लेकिन मेरा जीवन काल सिर्फ तीस साल का रखिए, क्योंकि ऐसे गुणों के साथ मैं फिफ्टी साल बर्दाश्त नहीं कर पाऊंगा। भगवान ने उसकी बात मान ली और तीस साल की जिंदगी दी। बाद में भगवान ने कुत्ता बनाया। कुत्ते को बनाने के बाद भगवान ने उसे उसके गुण बताते हुए कहा कि तुम लोगों की प्रॉपर्टी की रखवाली करोगे और तुम लोगों के पालतू और वफादार बनकर अपना जीवन व्यतीत करोगे। इतना ही नहीं, तुम उनका झूठा खाना खाओगे। मैं तुम्हें पच्चीस साल का जीवन काल देता हूँ। कुत्ता भी अपने गुणों के हिसाब से मिली जिंदगी की लंबाई से खुश नहीं था। उसने भी भगवान से विनती की और बोला कि भगवान, ऐसी असहनीय जिंदगी पच्चीस सालों तक जीकर मैं क्या करूँगा? कृपया मुझे सिर्फ दस सालों तक का जीवन काल दीजिए। कुत्ते की बात मानते हुए भगवान ने उसका जीवन काल दस सालों का कर दिया। गधे और कुत्ते को बनाने के बाद फिर से एक बार भगवान ने बंदर को बनाया। बंदर को बनाने के बाद भगवान ने उसे कहा कि तुम हमेशा उछल कूद करते रहोगे, एक जगह से दूसरी जगह, एक झाड़ से दूसरे झाड़ कूदते रहोगे और तुम मूर्खों की तरह बर्ताव करोगे, जिसे देखकर लोगों का मनोरंजन होगा। तुम्हें मैं बीस सालों तक का जीवन काल देता हूँ। बंदर भी इतने लंबे जीवन से खुश नहीं था, इसलिए बंदर ने भगवान से कहा कि भगवान, मुझे बीस सालों तक की लंबी सजा मत दीजिए, मुझे आप सिर्फ दस सालों तक का जीवन ही दीजिए, मैं उतना किसी तरह से सह लूंगा। आखिर में भगवान ने मनुष्य को बनाया। भगवान ने कहा कि इस धरती पर सबसे बुद्धिमान प्राणी अगर कोई होगा तो वो तुम होंगे। तुम अपनी समझदारी और बुद्धि का इस्तेमाल कर बाकी सभी प्राणियों पर राज करोगे। तुम्हें मैं बीस वर्ष की आयु देता हूँ। भगवान की बात सुन मनुष्य बोला, ये मेरे परम पूज्य प्रभु, जीवन भर आपकी पूजा और भक्ति करना चाहता हूँ, इसलिए डॉट आप सिर्फ बीस साल का जीवन मुझे दे।
ठीक नहीं होगा। मनुष्य जो कह रहा था और जो सोच रहा था दोनों में काफी फर्क था। वो सोच रहा था कि मैं झूठ बोलकर और मस्का मारकर भगवान से लंबा जीवन मांग लेता हूँ और बाद में धरती पर सभी प्राणियों पर लंबे समय तक राज करूँगा। मनुष्य ये भूल गया था कि वो उस भगवान को झूठ बोल रहा था और उन्हें मूर्ख बनाने की कोशिश कर रहा था जिन्होंने खुद उसे बनाया था। भगवान ने उसे सबक सिखाने के लिए मनुष्य को गधे के हिस्से के बीस साल, कुत्ते के हिस्से के पंद्रह साल और बंदर के हिस्से के दस साल दे दिए। तब से मनुष्य सिर्फ बीस साल मनुष्य की जिंदगी जीता है। बाद में उसकी शादी होती है और उसे गधे की तरह काम करते, अपनी फैमिली का बोझा ढोते हुए जीना पड़ता है। बच्चे होने के बाद उसका जीवन कुत्ते जैसा हो जाता है। वो अपने बच्चों की रखवाली करता है, संपत्ति और प्रॉपर्टी की रखवाली करता है जो अपने बाल बच्चों को देकर जाता है। अंत में बूढ़ा होने के बाद अपने नाती पोतों को खुश करने के लिए बंदरों की तरह उछल कूद करता है और उनका मनोरंजन करता है।